हेलो दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का wifistudy Studios में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं मार्च मंथ के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट current अफेयर के क्वेश्चन आंसर, जो कि सभी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ में और ग्रुप्स में शेयर करिएगा। बाकी दोस्तों आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं घर पे बैठ के ऑनलाइन, ठीक है, जिसके लिए आपको अनअकैडमी लर्निंग ऐप पे अपना कोई भी कोर्स ज्वाइन करना है और रेफरल कोड आपको स्टडी टेन अप्लाई करना है। इससे आपको फीस में भी डिस्काउंट मिल जाता है और जितने भी एजुकेटर अभी अनअकैडमी पर पढ़ा रहे हैं उन सब के कोर्सेज भी आप देख पाते हैं स्टडी टेन कोड अप्लाई करने पर। दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। आज की वीडियो का हमारा पहला क्वेश्चन है, महाराष्ट्र ने किस रेलवे स्टेशन का नाम जगन्नाथ शंकर सेठ के नाम पर रखने का प्रस्ताव को मंजूरी दी है? जल्दी से बताइए, आंसर पता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में। बिल्कुल दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा मुंबई सेंट्रल स्टेशन, यानी कि ऑप्शन रहेगा बी राइट आंसर। ठीक है, देखिए मैं आपको हर एक क्वेश्चन में तीन से चार सेकंड दूंगा ताकि आप उस क्वेश्चन का आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकें। दूसरा क्वेश्चन आता है, किस देश ने एप्पल कंपनी पर 1.1 अरब यूरो का जुर्माना लगाया है? दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा, फटाफट आंसर बताइए, फ्रांस। बिल्कुल सही है, मैक्सिमम स्टूडेंट फ्रांस कर रहे हैं, बिल्कुल सही दोस्तों, ऑप्शन ए इसका सही आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आता है, विमान संशोधन विधेयक 2020 के तहत कितने नियामक निकायों को वैधानिक निकायों में परिवर्तित किया जाएगा? जल्दी से बताइए। बिल्कुल दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन बी, यानी कि three, B is the right answer. इस बिल के द्वारा दोस्तों विमान अधिनियम 1934 जो है आपका, उसमें संशोधन किया जाएगा। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आता है, 20 मार्च को किसने मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया है? बिल्कुल सही, वेरी गुड, सभी स्टूडेंट को पता है कमलनाथ ने। ठीक है, ऑप्शन रहेगा ए राइट आंसर। कमलनाथ दोस्तों कांग्रेस पार्टी से हैं, आप सभी को पता होगा, और उन्होंने एमपी के राज्यपाल लालजी टंडन को अपना इस्तीफा सौंपा है, तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 19 मार्च को किसने राज्यसभा के मनोनीत सदस्य के रूप में शपथ ग्रहण की है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जल्दी से आंसर बताइए। Very good, very good, Ranjan Gogoi इसका सही आंसर रहेगा। आप सभी जानते हैं रंजन गोगोई भारत के छियालीसवें मुख्य न्यायाधीश थे। और देखिए ये भी पॉइंट आपको जरूर याद रखना है दोस्तों, राज्यसभा में राष्ट्रपति द्वारा 12 सदस्यों को मनोनीत किया जाता है, उनमें से एक राष्ट्रपति ने रंजन गोगोई को किया है। ठीक है, तो ये आपको जरूर याद रखना है।
चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, दिव्यांगों को सशक्त बनाने के लिए इनोवेट फॉर एक्सेसिबल इंडिया अभियान किसने शुरू किया है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइस। बिल्कुल माइक्रोसॉफ्ट और नैसकॉम फाउंडेशन दोनों ने, यानी कि ऑप्शन रहेगा सी राइट आंसर। माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ भी आपको पता होना चाहिए, सत्या नडेला है, और नैसकॉम के अध्यक्ष कौन है? केशव मुरुगेश। तो ये पॉइंट भी आप जरूर नोट कर लीजिएगा दोनों को। ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों, देखिए यार अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है, आप शेयर क्यों नहीं कर रहे हो? इतने कम स्टूडेंट देख रहे हैं, तो प्लीज एक बार वीडियो को शेयर करिए जबरदस्त तरीके से अपने हर एक ग्रुप में। और देखिए अपना स्कोर बता के जाइएगा इस वीडियो के एंड में कि कितने क्वेश्चन आज सही कर पाए। जब तक मैं आपको ज्वाइनिंग प्रोसेस बता देता हूं कि क्या ज्वाइनिंग प्रोसेस है अनअकैडमी पर अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं कोई भी कोर्स। देखिए मैं फॉर एग्जांपल एसएससी का मान लेता हूं, तो सबसे पहले आपको अनअकैडमी लर्निंग ऐप अपने मोबाइल में डाउनलोड करना है, उसमें लॉगिन हो जाएंगे तो फिर आपको अपना गोल सेलेक्ट करना होगा जिस भी एग्जाम की आप तैयारी करना चाहते हैं। फॉर एग्जाम्पल आप एसएससी की तैयारी कर रहे हैं तो इन तीन लाइनों पर क्लिक करके अपना गोल एसएससी एग्जाम सेलेक्ट करिएगा, गेट सब्सक्रिप्शन पर क्लिक करिएगा, जितने भी मंथ का कोर्स आपको लेना है उसको चूज करके कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट हमारा ऑप्शन आता है, यहाँ पे लिखा होगा एंटर रेफरल कोड, तो उसमें आपको लिखना है स्टडी टेन और इसको अप्लाई कर देंगे। जैसे आप इसको अप्लाई करेंगे तो लिखा आएगा रेफरल कोड अप्लाइड, और ये आपकी फीस कम होके कितनी हो गई, पाँच हज़ार चार सौ, यानी कि आप, आपका ये कोड जो है स्टडी टेन ये अप्लाई हो गया है। ठीक है, इसके बेनिफिट ये है कि एक तो आपको फीस में डिस्काउंट मिल रहा है, सीधा सीधा आप देख पा रहे हैं। बाकी जितने भी एजुकेटर अनअकैडमी पर पढ़ा रहे हैं वो सब कुछ आप देख सकते हो, किसी भी कैटेगरी में आप इस कोड को अप्लाई कर सकते हो। ठीक है गाइस, तो इसको आप जरूर याद रखिएगा। आप इस स्लाइड का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ये सभी एग्जाम के लिए ये कोड एप्लीकेबल है अनअकैडमी पर, आप किसी भी एग्जाम में इस कोड को अप्लाई कर सकते हैं। चलिए अब आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में शेख मुजीबुर रहमान की सौवीं जयंती मनाई गई, वे किस देश के प्रसिद्ध राजनेता थे? जल्दी से बताइए दोस्तों। बिल्कुल दोस्तों, इसका सही आंसर रहेगा बांग्लादेश। और काफी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन क्यों बन जाता है, क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने वीडियो कॉन्फ्रेंस करके इस आ, इनकी जो समारोह था इनका उसमें हिस्सा लिया था, तो इसलिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बन जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अदनान अल्फ जुर्फी निम्न में से किस देश के नए प्रधानमंत्री होंगे? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से बताइए दोस्तों। ये होंगे इराक के नए प्रधानमंत्री, तो ऑप्शन रहेगा C right answer. Next question है दोस्तों, पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन का नया अध्यक्ष एवं प्रबंध निदेशक किसे बनाया गया है?
इसका सही आंसर रहेगा दोस्तों रविंद्र सिंह ढिल्लन, यानी कि ऑप्शन रहेगा डी राइट आंसर। आप आंसर कर रहे हो भाई कमेंट बॉक्स में? गाइज एक बार यस करिए कमेंट बॉक्स में अगर आप आंसर कर रहे हैं। चाहे जो भी पता है ट्राई करिए खुद से कि मैं क्वेश्चन को सही कर पा रहा हूँ या नहीं कर पा रहा हूँ। तुक्का भी देखेंगे लगा के तो पता चलेगा कि आप तुक्का सही लगा पाते हैं नहीं लगा पाते हैं। ठीक है, तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर आना चाहिए सभी का। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि badminton tournament All England championship 2020 में महिला एकल का खिताब किसने जीत लिया है? जल्दी से बताइए। इसका सही आंसर रहेगा दोस्तों ताई जू यिंग, यानी कि ऑप्शन रहेगा ए राइट आंसर। दोस्तों ताई जू यिंग जो है ये ताइवान की खिलाड़ी हैं, ये आपको जरूर याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वश्रेष्ठ महिला पत्रकार के तौर पर चमेली देवी जैन पुरस्कार 2019 किसे मिला है? दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा आरफा खान शेरवानी, रोहिणी मोहन, यानी कि ऑप्शन रहेगा सी राइट आंसर, उपरोक्त दोनों। ठीक है, और चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। भारत सरकार ने युगांडा में अगला उच्चायुक्त किसे नियुक्त किया है? बिल्कुल दोस्तों ए अजय कुमार इसका सही आंसर रहेगा, यानी कि option D is the right answer. दोस्तों युगांडा पूर्वी अफ्रीका में स्थित एक लैंडलॉक देश है, लैंडलॉक कंट्री है, ठीक है, जिसकी राजधानी क्या है? कंपाला। बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है गाइस, बिल्कुल वेरी गुड। नेक्स्ट है, हर साल आयुध निर्माण बोर्ड दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा, बिल्कुल इसका सही आंसर रहेगा, जल्दी से बताइए, 18 मार्च, बिल्कुल सही है, ऑप्शन सी राइट आंसर रहेगा। हाल ही में किस पेमेंट्स बैंक ने अपने ग्राहकों के लिए वीजा वर्चुअल डेबिट कार्ड की शुरुआत की है? दोस्तों इसका सही आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही, very good, Paytm payment bank, यानी कि ऑप्शन रहेगा सी राइट आंसर। इसके अध्यक्ष हैं विजय शेखर शर्मा, एमडी और सीईओ कौन है? सतीश कुमार गुप्ता। ये जरूर याद रखिएगा दोस्तों, सीईओ काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पेटीएम पेमेंट बैंक के सीईओ कौन है? सतीश कुमार गुप्ता। ये काफी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में जरूर पूछा जाता है, स्पेशली रेलवे हो गया, ऐसे एग्जाम में जरूर आएगा।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आता है, फ्लिपकार्ट ने अपने ग्राहकों को डिजिटल जीवन बीमा कवर देने के लिए किस बीमा कंपनी के साथ समझौता किया है? जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या रहेगा। तो गाइज इसका सही आंसर रहेगा एगॉन, बिल्कुल सही है, यानी कि option A is the right answer. बिल्कुल एगॉन लाइफ इंश्योरेंस कंपनी का दोस्तों मुख्यालय मुंबई में स्थित है, ये भी आप याद रखिए। नेक्स्ट है, ऑयल इंडिया लिमिटेड ने क्रूड ऑयल बिक्री के लिए किस रिफाइनरी के साथ समझौता किया है? नुमालीगढ़ रिफाइनरी, बिल्कुल वेरी गुड, सही आंसर है। और ये कहाँ पर स्थित है ये भी आप याद रखिएगा, जल्दी से बताइए अगर किसी को पता है। असम में स्थित है, बिल्कुल दोस्तों असम आपको याद रखना है। हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किसे राज्यसभा के सदस्य के रूप में मनोनीत किया है? तो ये क्वेश्चन हो चुका है भाई, रंजन गोगोई इसका सही आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। केंद्र सरकार के कर्मचारियों के लिए महंगाई भत्ते में कितने प्रतिशत की बढ़ोतरी की गई है? जल्दी बताइए फटाफट। चार प्रतिशत की दोस्तों, ठीक है, चार प्रतिशत की। और इस तरह अब महंगाई भत्ता सत्रह परसेंट से बढ़कर कितना हो गया है? इक्कीस परसेंट। ठीक है भाई, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन है मनोहर पर्रिकर की biography an actor sorry extraordinary life को किसने लिखा है? बिल्कुल सदगुरु पाटिल और मायाभूषण ना, नागवेकर दोनों ने, तो उपरोक्त दोनों इसका सही आंसर रहेगा। और आप सभी को पता ही है मनोहर पर्रिकर भारत के पूर्व रक्षा मंत्री और गोवा के पूर्व मुख्यमंत्री थे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आता है, जम्मू कश्मीर के नए मुख्य निर्वाचन अधिकारी कौन बने हैं? हृदयेश कुमार, बिल्कुल सही है भाई, हृदयेश कुमार इसका सही आंसर रहेगा, ठीक है। और यहाँ के केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल गिरीश चंद्र मुर्मू हैं, ये भी आपको याद रखना है।
यस बैंक, यस बैंक के नए एमडी और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? यस बैंक से संबंधित क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट बनेगा और रेलवे एग्जाम के लिए तो मैं भी बता देता हूँ, सीईओ तो जरूर पूछा जाएगा, तो प्रशांत कुमार रहेगा। ठीक है भाई। और इनसे पहले कौन थे ये भी पूछा जा सकता है। इनसे पहले थे रवनीत गिल, यस बैंक के एमडी और सीईओ। और यस बैंक का मुख्यालय कहाँ पे है भाई? मुंबई में है, याद रखिएगा। कोरोना वायरस के कारण सभी वित्तीय बाजारों को निलंबित करने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है। सही आंसर दोस्तों क्या रहेगा? फिलीपींस, बिल्कुल सही है, ऑप्शन सी राइट आंसर रहेगा। फिलीपींस की राजधानी क्या है दोस्तों? मनीला है और मुद्रा यहाँ की पीसो है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। हाल ही में किस सार्क देश ने कोरोना वायरस से निपटने के लिए संयुक्त रणनीति बनाने, बनाए जाने की पहल की है? मेरे प्यारे दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा भारत। ठीक है, भारत रहेगा। और सार्क की फुल फॉर्म आप सभी को पता ही होगा, South Asia Association for Regional Cooperation. इसका मुख्यालय काठमांडू नेपाल में है। ये भी पॉइंट आप याद रखिए। चलिए, दुनिया का पहला डार्क स्काई राष्ट्र कौन बन गया है? दोस्तों याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बिल्कुल इसका सही आंसर रहेगा दोस्तों न्यू, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर रहेगा। डार्क स्काई प्लेस जो होता है दोस्तों, ऐसे स्थान होते हैं जहां पर रात के समय अंधेरा रखा जाता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किस दिग्गज कंपनी ने कोविड नाइन्टीन को ट्रैक करने के लिए वेबसाइट लॉन्च की है? बिल्कुल माइक्रोसॉफ्ट, वेरी गुड, स्मार्ट है भाई आप सभी। और चलिए इसके सीईओ के बारे में भी बात की थी, सत्या नडेला है। स्थापना बता दीजिए कि माइक्रोसॉफ्ट की स्थापना कब हुई थी? नहीं देखिए, स्थापना हुई थी 4 अप्रैल 1975 में। ठीक है, मुख्यालय कहाँ पे है? वॉशिंगटन डीसी में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। टेबल टेनिस टूर्नामेंट ओमान 2020 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है?
दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा शरत कमल, बिल्कुल सही है, ऑप्शन रहेगा बी राइट आंसर। और दोस्तों फाइनल मुकाबले में पुर्तगाल के, पुर्तगाल के कौन थे? फिटास करके कुछ है उनका नाम, मार्कोस फिटास, हाँ मार्कोस फिटास को हराया था, ये भी याद रखेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय डाक द्वारा देश की पहली डिजिटल पार्सल लोकर सेवा कहां पर शुरू की गई है? दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा कोलकाता। ठीक है, इसे कोलकाता के दो डाकघरों में लगाया गया है, जिसमें ग्राहक पार्सल को सात दिनों में भी, सात दिनों में कभी भी ले सकता है। भारतीय तटरक्षक बल यानी कि आईसीजी द्वारा सारेक्स 2020 अभ्यास किस स्थान पर आयोजित किया गया? बिल्कुल दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा वास्को गोवा में। ठीक है, और इसकी फुल फॉर्म क्या है दोस्तों? सारेक्स 2020 की फुल फॉर्म क्या है? Search and rescue exercise and workshop. तो ये पॉइंट आपको क्या करना है, नोट कर लेना है भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जीएसटी परिषद द्वारा मोबाइल फोन पर जीएसटी दर 12% से बढ़ाकर कितना प्रतिशत कर दिया गया है? दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा 12% से बढ़ाकर 18% कर दिया गया है। ठीक है, तो और ये नई देरी जो दोस्तों होगी, जो नई दरें होंगी ये 1 अप्रैल से लागू होंगी। यह फैसला नई दिल्ली में आयोजित जीएसटी परिषद की उनतालीसवीं बैठक में लिया गया है। वीडियो अच्छी लग रही है भाई, शेयर क्यों नहीं कर रहे हो? शेयर तो जरूरी है ना, आप शेयर नहीं करोगे तो दूसरे स्टूडेंट तक हम इस वीडियो को कैसे पहुंचा पाएंगे, आप बताइए। डेली वीडियो साढ़े नौ बजे जब चल रही है, आप इसका टाइम नोट करके डेली क्यों नहीं आ रहे हो? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा, हाल ही में जारी समावेशी इंटरनेट सूचकांक 2020 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? दोस्तों इसका सही आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल भारत को मिला है छियालीसवां स्थान, और इसमें पहले स्थान पर दोस्तों कौन है? स्वीडन है। तो ये भी आपको याद रखना है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश की हकुहोडो कंपनी ने भारत की एड, एड ग्लोबल 360 कंपनी का अधिग्रहण किया है? दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा बिल्कुल जापान, यानी कि ऑप्शन रहेगा C right answer. Add global 360 का मुख्यालय दोस्तों गुरुग्राम में था और यह भारत की सबसे तेजी से ग्रोथ करने वाली मार्स टेक कंपनी है। ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मार्च 2020 में उत्तर प्रदेश सरकार ने युवाओं के कौशल विकास और रोजगार सृजन हेतु कितनी योजनाएं शुरू की हैं? इसका सही आंसर रहेगा दोस्तों ऑप्शन सी, यानी कि थ्री। और यहाँ पर अगर मैं बात करूं कौशल सतरंग योजना, युवा हब योजना, और ये मैं नाम बता रहा हूं दोस्तों योजनाओं के, तीन योजना कौन कौन सी है? कौशल सतरंग योजना, युवा हब योजना और मुख्यमंत्री अप्रेंटिसशिप योजना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस टीम ने रणजी ट्रॉफी 2019-20 का खिताब जीत लिया है? दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा सौराष्ट्र, यानी कि option C is the right answer. Saurashtra ने दोस्तों बंगाल को हराकर यह रणजी ट्रॉफी जीती है। यह सौराष्ट्र दोस्तों जो है सौराष्ट्र का पहला रणजी खिताब था, ये पॉइंट भी आपको नोट कर लेना है। प्रत्येक वर्ष 20 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय प्रसन्नता दिवस के अलावा और कौन सा दिवस मनाया जाता है? इसका सही आंसर रहेगा विश्व गोरैया दिवस, बिल्कुल सही है, ऑप्शन रहेगा D right answer. World sparrow day 2020 और थीम क्या थी? I love sparrows, ये इस बार की थीम थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है कि किस संस्थान के वैज्ञानिकों ने रक्त रिसाव को रोकने के लिए स्टार्च आधारित एक हेमोटेस्ट पदार्थ को विकसित किया है? हेमोस्टेट पदार्थ को विकसित किया है। तो दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा आईएनएसटी ने। इसकी फुल फॉर्म क्या है? बिल्कुल institute of nano science and technology, तो ये आपको याद रखना है।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारत ने 16,479 लाइट मशीन गन की खरीद के लिए किस देश के साथ सौदा किया है? दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा इजराइल। ठीक है, ऑप्शन रहेगा बी राइट आंसर। और इस समझौते के अनुसार भारत 880 करोड़ रुपए सोलह हजार sixteen thousand four hundred seventy nine L M G यानी कि लाइट मशीन गन खरीदेगा। कितने के? 880 सी आर के। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, S and P global rating ने 2020 के लिए भारत की विकास दर को कितना प्रतिशत अनुमानित किया है? दोस्तों ये वैसे चेंज होती रहती है, ये क्वेश्चन एग्जाम के लिए नहीं है, आपकी नॉलेज के लिए है। 5.2%, क्योंकि इससे पहले इन्होंने जो अनुमान लगाया था वो 5.7% का था, तो अब उसको घटा के 5.2% इन्होंने बताया है। कोरोना वायरस के चलते अब इसे घटाकर ये 5.2% बताया गया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, प्रत्येक वर्ष अंतर्राष्ट्रीय प्रसन्नता दिवस कब मनाया जाता है? जल्दी बताइए। 20 मार्च को। ठीक है, मार्च मंथ की करंट अफेयर पढ़ रहे हैं ना, तो 20 मार्च इसका सही आंसर रहेगा। दोस्तों थीम क्या है 2020 की? हैप्पीनेस फॉर ऑल टुगेदर, ये इस बार की थीम है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने एस सी एस टी कर्मचारियों के लिए पदोन्नति में आरक्षण को हटा दिया है? दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा उत्तराखंड। इसके अलावा पदोन्नति पर लगी रोक को भी समाप्त कर दिया है। ठीक है भाई, याद रखिएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, L N T technology services L I T T S ने औद्योगिक साइबर सुरक्षा पर शोध के लिए किसके साथ समझौता किया है? किस आईआईटी कंपनी के साथ समझौता किया है? यहाँ पे आईआईटी रहेगा, तो ये आपको याद रखना है, किस आईआईटी के साथ समझौता किया है, जल्दी बताइए। बिल्कुल दोस्तों आईआईटी कानपुर इसका सही आंसर रहेगा। और इसके तहत आईआईटी कानपुर के परिसर में उत्कृष्टता केंद्र की स्थापना भी की जाएगी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, मनोहर पर्रिकर के जीवन पर लिखी गई पुस्तक invisible a tribute to Manohar Parrikar के लेखक कौन है?
बिल्कुल दोस्तों सही आंसर जा रहा है तरुण विजय, यानी कि ऑप्शन रहेगा ए राइट आंसर। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह द्वारा 16 मार्च को इसे लॉन्च किया गया था, याद रहेगा। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। दुनिया की पहली उड़ने वाली कार पाल वी लिबर्टी का निर्माण भारत के किस राज्य में होगा? दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा गुजरात, और इसे नीदरलैंड की कंपनी पाल फाइव द्वारा बनाया जाएगा। ठीक है, और पाल फाइव की फुल, फुल फॉर्म क्या है दोस्तों? पी ए एल, इसकी फुल फॉर्म है personal air land vehicle. Nirbhaya के चारों दोषियों को किस दिन दिल्ली की तिहाड़ जेल में फांसी दी गई थी? बिल्कुल दोस्तों ये क्वेश्चन भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, डेट आपसे पूछी जा सकती है, क्योंकि निर्भया के दोषियों को फांसी दी गई थी 20 मार्च को, ये दिन भी आपको जरूर पता होना चाहिए, है ना। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। माई एनकाउंटर्स एंड पार्लियामेंट पुस्तक के लेखक कौन है जिसका हाल ही में विमोचन किया गया? दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा भालचंद्र मुंगेकर, यानी कि ऑप्शन रहेगा सी राइट आंसर। और भारत के पूर्व उपराष्ट्रपति हामिद अंसारी ने विमोचन किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किस दिन सुबह सात बजे से रात नौ बजे तक देशवासियों से जनता कर्फ्यू लगाने की अपील की थी? दोस्तों ये क्वेश्चन भी बन सकता है, क्योंकि अभी तो आपको पता होगा कि ये 22 मार्च को हुआ था, बट थोड़े से दिन में आपको 22-21 मार्च में कंफ्यूजन होना स्टार्ट हो जाएगा। जनता कर्फ्यू का अर्थ क्या होता है दोस्तों? जनता कर्फ्यू क्या है? जनता के लिए जनता द्वारा खुद को लगाया गया कर्फ्यू जनता कर्फ्यू होता है। एक तो होता है फोर्सफुली कर्फ्यू जो लगाया जाता है पुलिस फोर्सेज के थ्रू, जब कोई डिस्टर्बेंस होती है, कोई वॉयलेशन होता है किसी शहर में या किसी राज्य में या कंट्री में, तो उस टाइम पे कर्फ्यू लगाया जाता है, उसको पुलिस द्वारा लगाया जाता है। जनता कर्फ्यू जब खुद ही जनता अपने घरों में कैद रहे, वो खुद के मन से रहे, मतलब उनको कोई फोर्सफुली नहीं बोल रहा है, बस प्रधानमंत्री ने अपील की और हम अपने घर पे बैठ गए, ये एक जनता कर्फ्यू है। ठीक है, चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय ने कोरोना वायरस से मदद के लिए कौन सा नया हेल्पलाइन नंबर जारी किया है? भाई काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है।
तो देखिए पुराना हेल्पलाइन नंबर काफ़ी लंबा था, तो जो नया वाला हेल्पलाइन नंबर है वो है 1075। अननेसेसरी नंबर पे कॉल मत करिएगा। अगर किसी को लगे ऐसा कि कोई आपके आसपास कोरोना का मरीज है जिसको कोरोना है, या फिर आपको खुद को ऐसा लग महसूस होता है, तभी आप इस पर कॉल कर सकते हैं। पुराने वाला जो हेल्पलाइन नंबर था वो काफ़ी लंबा था, zero double one two three nine seven eight zero four six, जो अभी भी चल रहा हो, चल ही रहा होगा आई थिंक, मैंने तो याद कर लिया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। प्रत्येक वर्ष वैश्विक पुनर्चक्रण दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों ये 18 मार्च को, ठीक है, तो नोट कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं। 18 मार्च को रक्षा अधिग्रहण परिषद यानी कि डीएसी ने कितने स्वदेशी तेजस लड़ाकू विमान की खरीद को मंजूरी दे दी है? 83 दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा और इन्हें हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड ने बनाया है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इंडिया सुपर लीग यानी कि आईएसएल 2019-20 का फाइनल मुकाबला किस टीम ने जीता? इसका सही आंसर रहेगा ATKFC, यानी कि ऑप्शन रहेगा ए राइट आंसर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। कोरोना वायरस के चलते फ्रेंच ओपन 2020 टेनिस टूर्नामेंट अब 24 मई के बजाय कब शुरू होगा? तो दोस्तों 20 सितंबर को शिफ्ट हो गया है, यानी कि ऑप्शन रहेगा बी राइट आंसर। और यह टूर्नामेंट दोस्तों 24 मई से 7 जून के बीच आयोजित होना था, पर अब 20 सितंबर से 4 अक्टूबर 2020 तक खेला जाएगा। नोट कर लिया। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, वुमेन ऑन बोर्ड 2020 के अध्ययन आ, के अनुसार भारत दुनिया में किस स्थान पर है? बिल्कुल 12वें स्थान पर है दोस्तों। यहाँ पर अगर बात की जाए, यह अध्ययन कंपनी के बोर्ड में महिलाओं की उपस्थिति पर आधारित होता है। चलिए।